आज इस वीडियम बात करेंगे हम हिंदु मरे जट की कोशिश करेंगे कि जितने भी सेक्शन हिंदु मरे जट में वो सारे आज कवर करें देखे पहली बात ये लोग एनेक्ट हुआ था by the parliament in the sixth year of Republic of India पहले सेक्शन कहता है short title and extent ये है पहले सेक्शन short title and extent इसके अनुसार इस अधिनयों कहा जाएगा हिंदु मरे जट 1955 और extent कहा था होगा तो इसका सब्सक्शन 2 कहता है it extends to all of India accepts ये जेन के को छोड़के it applies to all Hindus domicile in the territories to which this act extends who are outside the set territories मतलब जितनी भी इंदियन territories है उन से में लगो होगा दूसरा जो domicile है मतलब जो इंडियन्स है अगर वो उस territory के बाहर भी है तो उन पे भी हिंदु मरे जट लगो होगा माली जे एनराई है non-residents of India है परंतु है तो इंडियन्स उन्होंने जो नागरीता हो तो भारत के लिए रखी है तो उन पे भी चाहे वो इंडिया में रहते हो या फिर ऐसी territory में रहते हो जो इंडिया में नहीं आता उन पे भी हिंदु मरे जट लागो होगा अब आता है कि हिंदु मरे जट में कवर कौन कौन होगा तो यह बताया गया section 2 जिसमें कहा गया application of act मतलब किन किन पे act applicable होगा तो देगे इसका subsection 1 read करते है कहता है to any person who is Hindu by religion in any of its forms and developments including व्रिषवा लिंगयात और the follower of the Brahma प्राथनान आर्या समाज इन समाज की followers है वरिष्णया या लिंगया जो के बगवान शिव के followers होता है तो इन सब के समाज के followers है वो सब हिंदु मेरे जट में cover होंगे second section B कहता है to any person who is Buddhist जैनाज सिख भाई religion कोई भी वैक्ती जो धरम से चाहे बुद्ध हो जैन हो या फिर सिखो ध्यान रखे कि सिखो को भी Hindu marriage act के अंदर ही अरखा गया है तो हम कह सकते है कि जो Hindu marriage act ते इसका मतलब यहीं है कि सिर्फ उन ही पे लागव होता है जो Hindu religion follow करते है तो application of act यहीं ही कहता है कि जिन वेक्तियों पी Hindu marriage act लग रहा है वो Hindu योंगे ऐसा नहीं है तो यह सब सक्षिन सब सब कह रहा है कि Hindu law उन सब पे लगेगा जो कि by religion Muslim नहीं है Christian नहीं पार्सी नहीं और Jews नहीं है तो यह कह रहा है कि ऐसा कोई वेक्ति इसका religion defined नहीं है उसे नहीं पता हम कोई नहीं पता हो कौन से धर्म को follow करता है यह उसके क्या rituals से क्या customs हमें नहीं पता तो उन पे भी Hindu मरिजक्ट लागो होगा तो अब हम साधरने बाशें हम बात कर रहे हैं तो हम कह सकते कि जो Hindu मरिज law है यह एक तरह का विस्तारवादी है अब जिनका नहीं पता है कि कौन से रिजन को follow करते है उनको उन पे आपने Hindu मरिजक्ट लगा दिया अब इसका section 2 कहता है not withstanding anything containing the subsection, nothing containing this act shall apply to the members of any scheduled tribe with the meaning of clause 25 or article 36 of constitution देखे, ST पे यह Hindu मरिजक्ट नहीं लगता है, जैसे आप जानते होंगे कि ST ST पे Hindu मरिजक्ट नहीं लगता, इनके लग से लोग बने होता है इसका third section देखे, इसका third section कह रहा है the expression Hindu in any portion of this act shall be constitute as if it include a person who though not a Hindu by religion, is nevertheless a person to whom this act applies by virtue of the provision containing the section जैसे मैंने कहा था कि एक्ट रिलिजन को confirm नहीं करता ऐसा जरूर नहीं है कि किसे पे Hindu मरिजक्ट लग रहा है, तो वो Hindu योगा, वो Sikh भी हो सकता है, जैन पे हो सकता है, बुद्धी भी हो सकता है इसी बात को उन्होंने क्लियर किया सब section 3 के अंदर section 3 के बात करें, तो समें definition बारे बता गया, जैसे ही custom uses, full blood, half blood, uterine blood relationship, then sapindra's relationship, prohibited relationship, इन सब के बारे में section 3 ही बता गया, बट ये थोड़ा बड़ा टोपेक है, इसको मैं किसी और वीडियो में कवर करेंगे, तो सीधे आता है section 4 पर, section 4 बात करता है, तो अगर section 4 बात करता है, interpretation of Hindu law, any custom uses of the part of that law enforce immediately before the commencement of this act, shall cease to have effect with respect to any matter for which the provisions and maintenance act, मतलब कोई भी text, interpretation of law, या किसी बतर अगर law, ये हिंदु मरे जएक बनने से पहले अगर effective था, तो इस law के बनते ही, वो जो law बने वे थे पराने वो सारे, सीधे हो जाएंगे, उनका जो effective प्रभावा खतम हो जाएगा, second section कहत है, any other law enforce immediately before the commencement of this act, shall cease to have effect in so far as it consistent with any of the provisions contained in this act, second section clear गरता है कि any law, जो इस act के contradiction में है, उसका प्रभावी खतम हो जाएगा, लेकि section 5, section 5 है condition for Hindu marriage, section 5 बताया गया है कि Hindu marriage के लिए कौन कोई शर्त है, क्या कहता है section 5, ये कहता है, a marriage may be solemnized between any two Hindus, Hindu marriage के लिए उन दोनों वेक्तियों का Hindu होना जरूरी है, जो किसी Hindu वेक्ति की शादी मुस्लिम से होती हो तो फिर हो special marriage act में cover होगा, वो Hindu marriage में cover नहीं होगा, अब इसके 5 conditions क्या क्या है, पहले condition है, neither party is a spouse living at the time of marriage, तो पहले condition है, no living spouse, ये कह रहा है कि जिन वेक्तियों की शादी ह जरूरी है, उनका किसी का भी living spouse नहीं होना जरूरी है, मतलब उनके partner जिवीत नहीं होना जरूरी है, अगर हम सीधी भाशें हम बात करें, तो उन दोनों वेक्तियों क्या तो first marriage होनी जरूरी है, और अगर किसी की second marriage आए, तो पहले partners उनका डिवोस होना कंपल सरी है, second subsequent कहता ह इसका, at the time of marriage, neither party, इसका भी subsection, second A, इसमें भी दो section दिये हुए, A, A कहता है, is incapable of giving a valid consent to it in a consequences of unsoundness of mind, किसी भी शादी के लिए consent होना बहुत जरूरी है, मर्जी होना बहुत जरूरी है, उसकी हमी होना बहुत जरूरी है, अगर किसी वेक्ति की शादी में हमी नहीं है, तो जा यहाँ पे बात कर रहा, unsoundness of mind, अगर किसी वेक्ति, जो incapable है, valid consent देनेगा, because of unsoundness of mind, उसका जो विकरत बुद्धी है, या फिर कह सकते है कि विकास नहीं हो, दिमाग का, या हम कह सकते है कि उसका दिमागी विकास नहीं हुआ, तो ऐसी प्रस्तिति में, जाहिट सी बात हो, valid consent इनकेपेबल है, उसको नहीं पता हो क्या कर रहा है, तो ऐसे वेक्ति की शादी भी नहीं मानी जाएगी, दूसरा B-Clause कह रहा है, though capable of giving a valid consent, has been suffering from mental disorder of such kind, or to such an extent as to be unfit for marriage and the procreation of children, इसका B-Clause कह रहा है, maybe वो fit हो सकता for the valid consent, परन्तु, शादी के समय, maybe he is suffering from, he or she is suffering from some kind of mental disorder, किसी तरह का मानसिक बिमारी हो सकती है, उसको, किसी तरह का मानसिक विकार से उसको पेडिक हो सकता है, तो ऐसी परिस्तिति में वो शादी के लिए अयोग्य है, तो पहली condition थी no living spouse, second condition में दो clause थे हैं B, पहला clause था, incapable of giving valid consent, because of unsoundness of mind, इसका B-Clause था, may be capable of giving valid consent, but he or she may be suffering from some kind of mental disorder तो ऐसा विक्ती भी अयोग्य माने जाएगा, इसका clause CBA हो कहता है, has been subject to recurrent attack of insanity, insanity से मतलब यहाँ पागलपन के दोर है, maybe वो unsound mind कर ना हो, कोई mental disorder भी ना हो, लेकिन हो सकता है, कभी-कभी इसमें पागलपन के दोर है बढ़ते हो, तो ऐसा विक्ती भी अयोग्य करार दिया ग लड़के की उमर 21 या 21 से ज्यादा होनी चीए, और लड़के की उमर 18 या 18 से ज्यादा होनी चीए, तो तीन condition बात होगे, no living spouse, second in capital of valid consent, in case unsoundness of mind अगर valid consent दे सकता है, अगर mental disorder सफर कर रहा है, इसमें C clause था, insanity, अगर पागलपन के दोर है, फिर इसमें 3rd clause आया, इसमें पताया अगर लड़के की उमर कम से कम 21 और लड़के की 18 साल होनी चीए, फूर्स सब्चिन के यदा, the parties are not within the degree of prohibited relationship, unless the custom uses governing each of them, permits of marriage between the two, यानि का अगर अप prohibited relation के हम बात में बात करेंगे, अभी आप ये समहली जें कि prohibited relations में नहीं होने चीए, जब तक कि उनके customs, जो उनको गवन करते वोलाव ना करें, उसका पांचवा सब्सक्षेन होगाता है, they shall not be sapindas of each other, sapindas of each other, अगर sapindas की बात करें तो आप समझें कि, ये कहना चारा है कि सेम लिनेंड असेंडेंट्स नहीं होने चाहिए, मान लीजे लड़का और लड़की की बात करें, इनके father, mother, father और mother, तो ये अ ascendant मतलब उपरी लाइन की बात हो रही, अपर generation की बात हो रही है, तो mother के case के अंदर third generation तक same नहीं होने चाहिए, और father के अंदर fifth generation, five generations, तक same नहीं होने चाहिए, इसमें first generation काउंट करेंगे इसको, मान लीजे लड़का है, इसके शादी होने वाली तो ये होगी first generation, इसके है, तो इसका मतलब भी दोनों एक दूसरा के सपिंदाज है, अब आता है section 7 पर, ये कहता है ceremonies for Hindu marriage, हिंदी में इसको कहता है, हिंदु विवा के लिए कर्म कांड, लेकि बहुत important section है, ये basically ये कह रहा है कि, अगर हम इसको read out करेंगे तो ये कहता है, ये हिंदु मारीज में भी is solemnized in accordance with the customary rights and ceremonies of either party there too, इसका second subsection है, वेर सच राइस and ceremonies include, the sapth padhi, that is taking of seven steps by bridegroom and bride jointly before the sacred, fire, the marriage becomes complete and the binding when the seventh step is taken, basically ये कह रहा है कि, हिंदु शादिया जैसे होती है, जैसे समार होता है, function होता है, इस कहला हो, जो important करिया होती ही, वो होती है आपकी sapth padhi, जो साथ फेर की करिया होती है वो सबसे important माना गया है, it is mandatory for the hindu marriage to be completed, जब तक sapthi नहीं है, तो ऐसी marriage को valid hindu marriage नहीं का जाता, आप इसके सर्मीन जोन जी प्लस, सब पढ़िए, seven steps, तो किसी भी hindu marriage के लिए, ये चीज़े mandatory है, ये section important इसलिए है, क्योंकि आगे हम पढ़ेंगे, बाइगरमी का, बाइगरमी दी विवा, एक से ज़्यादा विवा, कि एक partner के होते वे, spouse के होते वे, चाए वो पत्नी हो, चाए पती हो, दूसरी शादी कर लियाना, मतलब आपने उसको divorce बिने दिया, आपने दूसरी शादी कर ली, तो वो बाइगरमी है, और IPC, 494 और 495 में ये offense आता है, इंपोर्टन इसलिए है, क्योंकि IPC, 494 के अंदर, offense बनने के लिए ये थापित करना होता है, कि इन्होंने जो second marriage की है, वो valid है, अगर मान लीजिए, कोई marriage agreement करके शादी कर लेता है, या इसके बिना शादी करता है, तो फिर ऐसे शादी को शादी नहीं माना जाता है, देखे जातर लोग शादियों के मान इसको रेस्टर करवाते है, तो जो रेस्टरेशन के बारे में पुरा प्रोसेस है, कि section 8 में बताया गया है, आप इसको पढ़िएगा, इसमें पूरा प्रोसेस बताया गया, आपको सिर्फ याद रखना है कि section 8 is about registration of हिंदो मारीज, इसको कहते ह of concjanuku rights When either the husband or wife has without reasonable excuse, withdraw from the society of the other, the aggrieved party may apply by the petition to district court for restriction of conjugal rights and the court on being satisfied of the truth of the statement made in such petition यह कह रहा है, जब पती या पत्नि दोनों में से कोई भी without any valid reason, अगर उसकी company मतलब उसके साथ नहीं रहते है, उसको छोड़के चले जाते है without any valid reason. तो जो other party, तो जो opposite party है, माल लीजे wife यहां पर husband की company से चली गई, को छोड़ के चले गई मतला husband का house चोड़ के चले गई जनरल यह होता है कि wife जो होती हो पती हो पती के साथ पती घर बे रहती है अब यहां पर माली जे पतनी उसके घर को छोड़ के चले गई तो यहां पर husband section 9 की application लगा सकता district court में family court के अंदर जिसे कहता है RCR की application restoration of conjugal rights अब पिटिशन लगने के बाद court को देखना होता है कि अगर without any valid reason wife husband के चोड़ के गई है तो फिर वो degree pass कर सकती है in the favor of husband RCR के degree का मतलब यह हो गया कि एक तरह से wife को आदेश दिया गया कि आप पती के पास वापस आए अगर आप family court गए हो आपने मुकद में देखे तो वहाँ देखना RCR file की जाती है section 9 के तयर 10th section is about judicial separation judicial separation ना में बता रहा है separation बता रहा है कि husband wife का separation judicially court के थरू अब देखे कह रहा है either party to marriage whether solemnized before or after the commencement of this act may present a petition praying for a degree for judicial separation on any of the grounds specified in subsection 1 of section 13 and in the case of wife also on any of the grounds specified in subsection 2 thereof as grounds on which the petition for divorce might have been presented देखे पहला subsection के रहा है either party मतलब husband और wife दोनों में से कोई भी petition file कर सकता है for what judicial separation on which grounds grounds के बाद की के इन्होंने section 13 section 13 के subsection 1 के अंदर देखे section 13 बता आ गया ground for divorce के बारे में हम आगे पढ़ेंगे तो अभी आप यह ध्यान रखिएगा कि husband wife दोनों के लिए एक तो option है section 13 में subsection 1 wife के लिए especially section 13 के अंदर subsection 2 कुछ grounds देखे हुए जो सिर्फ wife को दे जाते है for divorce इन grounds पे husband wife कोई भी judicial separation के petition court में file कर सकते हैं अब देखे judicial separation में हूरता गया तो यह subsection 2 कह रहा है इसका वे डिगरी for judicial separation has been passed it shall be it shall no longer be obligatory for petitioner to cohabit with the respondent अगर judicial separation के डिगरी पास हो जाती है petitioner के favor में तो फिर वो obligatory नहीं है उसके लिए कि वो respondent है उसके साथ रहे पहले चीज़ तो no obligations तो यहां पे अगर petition husband ने file किये और उनके favor में आती है judicial separation की डिगरी तो फिर husband के लिए obligatory नहीं है कि वो wife के साथ कोई भीट करे साथ में रहे section 10 is about judicial separation कोई भी petition लगा सकता husband wife दोनों में से यहां पे कोई obligations नहीं होगी अगर अगर डिगरी पारीत होती है तो no obligations for the petitioner to cooperate with respondent grounds की बात की की थी वहां पे section 13 के बारे मताया गया था कि जो divorce के ground होंगे वही judicial separation के ground होंगे अब देगे यहां से जो topic cover होगा वो होगा nullity of nullity and divorce 11 की बात करें तो इसमें बताया गया void marriage और section 12 voidable marriage void or voidable मतलब समझते हैं इन में क्या फरक है void and voidable void का मतलब हो कि null जिसका वह effect नहीं है कह सकते है कि वह legally सही नहीं थी तो वो void marriage क्या लाएगी तो ऐसी शादी जो legally नहीं होने चाहिए थी वो marriage होगी void voidable वह होती है जो legally सही नहीं है बट other party depends करता है वह उसको voidable declare कराना चाहरा है कि नहीं चाहरा है जो कानून की नजर में void है वह section 11 के अंदर है और जो voidable है other party को right है कि वह चाहे तो उस शादी को void declare करा सकता है उसके बारे मताया गया section 12 voidable marriage अब इसको detail में पढ़ते है क्या कह रहा है तो 11 section आपका void marriage यह कहता है any marriage solemnized after commencement of this act shall be null and void and may on the petition presented by either party there too against other party be declared be so declared by degree of nullity if it contravens any one of the condition specified in clause 1st 4th and 5th of section 5 section के साब से ऐसी शादी void होगी या फिर other party उसको null declare करा सकती है जो की contraven होगी किसके contraven होगी जो section 5 में section 5 के अंदर जो condition for marriage थी उसमें section 1st sorry उसमें subsection 1st 4th and 5th अगर इसे contraven में है इससे contradictory है तो वो शादी void होगी या अदर पार्टी उसको void और अदर पार्टी उसको null या अनल्ड करा सकती है अब section 5 के अंदर पहले subscription condition क्या थी अगर आपको याद हो तो था no living spouse fourth condition आपकी थी prohibited relations वाली है और fifth में आपका था sapindas they shall not be sapinda to each other now come to section 12 that is voidable marriage इसका पहला suggestion क्याता है any marriage solemnized weather before or after the commencement of this act shall be voidable and may be annulled by degree of nullity on the following grounds section 11 के अंदर पह degree of nullity पास होती है और section 12 के अंदर भी degree of nullity पास होती है इसमें पहला clause है that the marriage has not been consummated oving to the importance of respondent तो पहला इसमें importancy करान बता है कि अगर other party की नपनसता के वाज़े से वो marriage consummated नहीं होती जो relations बनने चीए वो नहीं बन पाते तो ऐसी प्रिस्थिते के अंदर भी marriage void कराने के लिए a petition file की जा सकती है फी clause कह रहा इसका that the marriage is in contravention of the condition specified in clause 2nd of section 5 इसमें section 5 में दो थे आपको याद हो तो second के अंदर a और b एक थापका unsoundness of mind और एक थापका mental disorder अगर मा लीजे किसी से छिपा के वेक्ती को पता नहीं है सामने वाले वेक्ती को और उसकी शादी ऐसे वेक्ती से हो गई जो unsoundness of mind या किसी प्रिस्थिते के अंदर भी वो उस शादी को वोइड करा सकता है तीसरी सबक्त तीसरा clause कह रहा है इसका that the consent of the petitioner or where the consent of guardian in marriage of the petitioner was required under Section 5 as it stood immediately before the commencement of Child Marriages Act 1978 and the consent of such guardian was obtained by force or by fraud as to the nature of ceremony देखिए यहाँ पे बात की कि consent की जैसे कि हमने Section 5 में बात किया दाए कि consent बहुत जरूर ही है तो अगर यहाँ पे consent मालेजे गारजनी consent ली गई है फॉर्सफिली ली गई है या फ्रॉट से ली गई है फॉर्सफिली मतलब दरादमगा की ली गई है फ़्रॉट से ली गई है अगर इस तरह कंसेंट ली गई है गार्जन से फिर्ष सिति इंदरी वह शाधी वैडियबल होगी इसका डी-क्लोस कहा रहा है that the respondent was at the time of the marriage प्रेग्नेंट या तो एसी शादी को प्रेटिशन मतलब हस्बेंड जो वोइड करा सकता है अगर किसी वेक्ति को पता जलता है कि मेरे साथ धुका हुआ है या मेरे शाधी फोर्स फुली हुई है तो उसका भी एक टाइम पिट बता गया है जैसे कि अगर फोर्स फुली आप फ्रॉड करके किसी शाधी की गई है और जब उस वेक्ति को पता जलता है तो दिन वन यर उसे वाड़ेवल मेरेश की पिटिशन लगानी होगी ऐसे अधर ग्राउंड्स के बारे में भी कुछ कंडिशन बताई गई है यह आप इसको पढ़ करे नदो